नमस्कार, dechu channel पर आपका स्वागत है। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में। अगले 24 घंटों से लगाकर एक सप्ताह के दौरान कैसा रहेगा मौसम। आज है 19 जनवरी 2024। यहाँ पर बीकानेर संभाग की बात करें, बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़ और अनूपगढ़ के क्षेत्रों की, यहाँ पर आगामी एक सप्ताह के दौरान लगभग मौसम शुष्क बना रहने की संभावना है। किसी भी प्रकार की बारिश की संभावना नहीं है। यहाँ पर अधिकतम तापमान 18 से लगाकर 20 डिग्री के आसपास रिकॉर्ड होगा और न्यूनतम तापमान 10, कुछ जिलों पर 10 डिग्री के आसपास रहेगा। हालांकि सबसे कम न्यूनतम तापमान गंगानगर, हनुमानगढ़ और अनूपगढ़ के क्षेत्र हैं। इन क्षेत्रों पर सबसे कम न्यूनतम न्यूनतम तापमान रिकॉर्ड होगा, जो कि दो से लगाकर तीन डिग्री तक सुबह के टाइम तापमान रिकॉर्ड होने की संभावना है। दोपहर यानी जैसे जैसे दिन चढ़ेगा वैसे वैसे तापमान में बढ़ोतरी होगी। अधिकतम तापमान रहेगा यहाँ पर अठारह से लगाकर बीस डिग्री के आसपास रहने की संभावना है। कोहरा अगले चार पाँच दिनों के लगातार बीकानेर संभाग के जिलों पर छाया रहेगा। आज भी कई इलाकों पर घना कोहरा छाया रहा। बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस और छब्बीस जनवरी तक बीकानेर संभाग के जिलों पर लगातार कोहरा छाया रहेगा। अगर जोधपुर संभाग की बात करें, जैसलमेर, जोधपुर, फलोदी, बाड़मेर, बालोतरा, सासोर, जालोर, सिरोही और पाली की, यहाँ पर भी लगभग एक सप्ताह के दौरान मौसम शुष्क बने रहने की संभावना है। किसी भी प्रकार की बारिश की संभावना नहीं है। यहाँ पर अधिकतम तापमान बीस से लगाकर बाईस तेईस डिग्री के आसपास दर्ज किया जाएगा और न्यूनतम तापमान चार से लगाकर नौ डिग्री के आसपास रिकॉर्ड होने की संभावना है। सबसे कम न्यूनतम तापमान फलोदी के क्षेत्र हैं, कुछ जोधपुर के भागों पर रिकॉर्ड होने की संभावना है। लेकिन बीस जनवरी के बाद में यहाँ पर कुछ तापमान में और बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। रात के टाइम और सुबह के टाइम सर्दी पर काफ़ी बरकरार रहेगी, काफ़ी तेज़ सर्दी पड़ेगी, लेकिन दोपहर के टाइम कहीं कहीं गर्मी जैसा एहसास होगा। मार्च अप्रैल जैसा महीना रहेगा, वैसे जनवरी के माह में देखा जाएगा माहौल। लेकिन 25 जनवरी के बाद में यहाँ पर जो उदयपुर संभाग, जोधपुर संभाग के चटवे भाग है, यहाँ पर तापमान काफ़ी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। 25 जनवरी के बाद में यहाँ पर अधिकतम तापमान सत्ताईस से लगाकर अट्ठाईस डिग्री के आसपास रिकॉर्ड होने की संभावना है। जो पाली के क्षेत्र हैं, सिरोही के क्षेत्र हैं, जालोर के भाग हैं, कुछ जो सासोर के भागों पर अधिकतम तापमान अट्ठाईस डिग्री के आसपास रिकॉर्ड होने की संभावना है। कोटा उदयपुर संभाग की बात करें, यहाँ पर उदयपुर संभाग की बात करें, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़ और डूंगरपुर के क्षेत्र हैं, उदयपुर हैं, सलूम्बर के आसपास के भाग हैं। यहाँ पर लगभग एक सप्ताह के दौरान मौसम शुष्क बना रहेगा। न्यूनतम तापमान यहाँ पर भी देखा जाए तो चार डिग्री से लगाकर आठ नौ डिग्री के आसपास रिकॉर्ड होने की संभावना है। यहाँ पर कोहरे की कोई संभावना नहीं है। हालांकि सुबह के टाइम कहीं कहीं मध्यम कोहरा छाया रह सकता है। जो राजसमंद के क्षेत्र हैं, जो पाली के क्षेत्र विभाग हैं, उदयपुर के आसपास के भागों पर।
मौसम आगामी एक सप्ताह के दौरान उदयपुर संभाग के भागों पर भी शुष्क बने रहने की संभावना है। जनवरी के आखिरी दिनों में यानी 25 जनवरी के बाद में उदयपुर संभाग के कई इलाकों पर अधिकतम तापमान 28 डिग्री के आसपास पहुँचने की संभावना है। कोटा संभाग की बात करें यहाँ पर झालावाड़, बारा, कोटा, बूंदी के इलाकों की तो यहाँ पर भी लगभग एक सप्ताह के दौरान मौसम शुष्क बने रहने की संभावना है। वहीं ज़्यादातर क्षेत्रों में मध्यम रहेगी, कभी उत्तरी हवाएँ कभी पश्चिमी हवाएँ चल सकती हैं। न्यूनतम तापमान यहाँ पर भी देखा जाए तो चार डिग्री से लगाकर नौ डिग्री के आसपास रिकॉर्ड होने की संभावना है। यहाँ पर बूंदी के आसपास के बाग हैं, कुछ शाहपुरा के आसपास के क्षेत्रों पर कहीं कहीं सुबह के टाइम मध्यम से लगाकर एक दो जगहों पर घना कोहरा छाया रहेगा। भरतपुर, जयपुर संभाग हैं, अजमेर संभाग की बात करें यहाँ पर भी देखा जाए कई जिलों पर सुबह की टाइम घना कोहरा छाया रह सकता है। जो अलवर के क्षेत्र हैं, भरतपुर हैं, दौसा, गंगापुर सिटी, करौली, सवाईमाधोपुर, टोंक, दूदू, जयपुर, जयपुर ग्रामीण के आसपास के भाग हैं, अजमेर के क्षेत्र हैं, कैकड़ी है, इन इलाकों पर भी देखा जाए तो काफ़ी सुबह की टाइम घना कोहरा छाया रहेगा। बीस जनवरी से लगाकर पच्चीस जनवरी तक लगातार कोहरा रहने की संभावना है। अजमेर के भाग है जो नागौर है, डीडवाना है, कुचामन है, यहाँ पर भी देखा जाए सुबह के टाइम घना कोहरा रहेगा। खासकर नागौर के क्षेत्र पर मौसम साफ रहेगा, मध्यम कोहरा छाया रहेगा। डीडवाना, कुचामन के आसपास के भागों पर भी मध्यम कोहरा छाया रह सकता है। ज़्यादातर क्षेत्रों में सुबह की टाइम हल्का कोहरा रहेगा। दिन में मौसम ज़्यादातर क्षेत्रों में शुष्क रहेगा, तीखी धूप खिली रहेगी। अधिकतम तापमान 18 से लगाकर 20 डिग्री के आसपास रिकॉर्ड होने की संभावना है। लेकिन जयपुर संभाग के क्षेत्र हैं, शुरू हैं, सीकर हैं, नीम का थाना है और जयपुर आसपास के बाग हैं, शुरू हैं, इन इलाकों पर देखा जाए तो घना कोहरा कहीं कहीं अति घना कोहरा दर्ज होने की संभावना है। बीस जनवरी से लगाकर पच्चीस जनवरी तक लगातार जयपुर संभाग के जिलों पर कोहरा छाए रहने की संभावना है। लेकिन जनवरी के आखिरी सप्ताह में भी जयपुर संभाग के भागों पर भी तापमान में बढ़ोतरी होने की संभावना है। तो आप इस channel पर पहली बार आए, channel को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय राजस्थान।